कि यारे बच्चों मैं इंग्लिस लेक्चरार रेन मली कोड़ीलिट पॉलिश के थर्भा आज आपको इंग्लिस फर्स्ट के बारे में कुछ क्राश परक एंग्लिस फर्स्ट के बारे में आज इंट्रिक्शन करना चाहते हैं सबसे पहले हम एड्जाम में हमारा फर्स्ट कोशन इस तरीके से आता है और फर्स्ट कोशन की कुन से पार्ट को हमको इस तरीके से शोल करना है यह देखते हैं तो कोशन मुदा फर्स्ट कोशन मुदा फर्स्ट हमारा एक्स्प्रिमेशन से आता है और इसके दो पार्ट होते ह हमारे first a second b दोनों पार्ट हमारे a eight marks पे होते हैं पहरा firstď exp he정is and the math lie paar वह प्रोज होता जो हेक्ष आ एक्षामिश एक्षार गोस्त और, तो सबसे पहले हम देखते कि किस तरीके से करते हैं किस परीके किजह करने चाहिए एज़ाम में च्छे मालम सकें कि सबसे Ό हम उस पैसे को लेते हैं जिस के हमें एक्सेर्मिशन करनी है ऐगसल्टे मेंता सिभाने और के स्यागे फैसिज को कड़िए कि वहीं कि सानल पार में आपको जो भी पैसिज कर्ना वाया छ लिखे हैं तो सबस्क्राइब है उस पैसुज के फर्स्ट वर्स जो आपको एक्जाम में दिये गए और उसके बाद दोड़ लगा दीजिए उसके बाद लास्ट के वर्स ले दीजिए जो आपके लास्ट के वर्स है हम यह दिते हैं उसके बाद हमारा जो फर्स्ट हडिक होता है वह होता है रिफरेंस हम त Ensuite कि सिद्धा करना होता हुआ कि तरीके से में प्रोज़ करना हुआ मिरम इस दोनों में प्रमित होता है और दोनों legal Oh में आपको तू मार्स के लिए तू कॉंटेक्स्ट के लिए और फोर मार्स एक्सक्राइशन के लिए इसलिए तरीके शिकरना तो रिप्रेंस में देखे लाँ रिप्रेंस में एक तो चील यह है कि हम ली सकते हैं इस लाइन्ज रिप्रेंस हाँ वीं टिकनक्राइशन उसके बाद लेसल कर नाम हम चालक लेसल करना हम लिए जान रहे हैं उसको ब्लैक वैल से लिखे और दूसरी जी सॉसकर कॉमें लिए और लेसल के नाम का फॉर्स लैटर आपका एक तर्व यह आपका जान नेका पिर उसके बाद रिटर् उसके बाद जो भी आपके writer या author है उनका नाम है यह आपकी प्रोज की explanation का reference है और इससे दो परी कैसे लिख सकते हैं फ़र्स्ट जाहां हम ने लिखा नीजलिए लाइन्स यहां हम लिख सकते हैं this passes यहां लिक सकते हम this passes और पिर यहां है की ज़गे लिखेंगे has this passage has been taken from the lecture अगर विदवास के written by घिलियम C. डगस इस तरह के से हम reference करते हैं प्रोज कर अब प्रोज में और कोईट्रि में क्या difference है जहां हम लिखाएंगे हो यहां हम इस एक्सेशन करने के लिए भी हम लिख सकते हैं These lines have been taken या फिर have been taken या यहाँ लिखा हमने इस प्रेस्ट थे हम लिख सकते हैं This stanza इस इस टेंजाब है वी टेकन फॉम्दा पोयम यहां हम लेसन ही लिखेंगे फॉम्दा पोयम और उसके बाद उसी तरीके से बिलकुर थी पोयम का नाम कोमे के अंदर लिखेंगे और जहां हमने प्रोज में लिखा है रिटर्ण आपको पोयम में लिटर्ण नहीं लिखना आप रहां लिखेंगे कंपोज कंपोज बाई कंपोज बाई जो भी होगा पोयम का नाम कोमे के अंदर इस तरीके से आप अपनी एक्स्प्लेनेशन के एक हैडिंग एक टोपिक को खिलियन कर सकते हैं कोई इतनी बड़ी बात नहीं ह जबर यह है कि आपको रौज की वोलाइन्स पता हो कि किस लें गई हैं और पोई आखिके में पता हो मैं चीए कि किस लेंशन से और उनके राइटर क्या हैं यह आपको पता ज़ैंस धूल नमबर आखिंगी उसके बाद सब्सक्या है क्या है कूंटेक्स्ट में हमें पोययर् तो तो पेसेज में या उस इस्टेंजा में एक्स्पेश करना चाहता है क्या कहना चाहता है क्या संदेश देना चाहता है या फिर क्या एडवाइज देना चाहता है जो भी है हम अपने context के अनदर उसको लिखेंगे उसके बाद हमारा next programming होता है explanation अब explanation में जो इस्टेंजां जहां से जहां तक आपने explanation करनी है उस stranger को अच्छे से देख लो उसमें क्या बखारा गया है हमें क्या सवाद गया है या हमें क्या suggestion दिया गया है जो भी है आप उस explanation को अपने शब्दों में English इसमें convert करके लिखेगा इस तरह से आपकी explanation हो दिया है उसी तरह poetry explanation करते हैं तो context और explanation भी हम poetry की उसी तरह से करते हैं context में पहली जो बात है इतना ध्यांद है कि वह भी आ जाए ताकि हम उस passage को अच्छे से समझ सके कि हमें वहां writer या poet ने क्या advice दिया है क्या suggestion गया है क्या संदेज गया है क्या हमें कहना चाहा है ठीक है तो यह आपका आठ मंज़र प्रकास इस परीकिसे हो जाए को उसके बाद हम देख से हैं जो हमारा lesson number one है अगर विदा बास्केट उसका जो जब तक हमें हिंदी याद नहीं होगी तब तक हम explanation नहीं कर पाई हो इसलिए ज़रूरी है कि सब बच्चे उसकी हिंदी अच्छे से याद करें ताकि आपके explanation भी अच्छे से को सकें तो आए थोड़ा थोड़ा हम रूज बढ़ेंगे और एक या दो पैराग्राफ जैसा भी आज हो स्टार्ट करते हैं तो पैराग्र्चो फर्स्ट जो चेक्टर है हमा इसी डगलस अमेरिका के हाई कोड में एक नियाजीज ने मतलब कि जज थे और उने संसार में बोद भर्मन किये तो भारत का भी बर्मन करना चाते हैं और भारत के भर्मन जब भारत का भर्मन होने किया तो 1950 यानि यह बाद जी जब लैसन निका रहा है 1950 की बात है 1950 मे भारत क भारत किया और भर्मन के तुरान वो नई दिवी से हिमाल्य के पहाड़ी पहाड़ी लिगाता जहराई के उसमें गूमने का निश्यक करते हैं तब ब्रेलिकत नेरगाई से और उसके बश्या राणी खेथ तब एक कार से महां पहुंचते हैं और रास्ते में वे तरह तरह के जैसे हे बता बड़ अलगला स्टेशन परण पर प्थित है तो मिरारगति में अलगतर है के लोगों से बातशीत करते हैं वहाड़त रहा हैं कि भावतिय जो लोग हैं वो गडिनी में दील स्वाभी मानी और मुदाथ हैं एक स्थान पर वे नो मस्की एक सड़ाव मोपी लड़िते हैं और जब वे उससे मिलते हैं वो उसके सवाभी मान और आप में सम्हाम से बहुत परभावित होते हैं दिखाई देती है और क्योंकि उस लड़की को वे ग्रेजर्टी के रूप में कुछ धन देहाते हैं लेकिन वो लड़की उस धन को ग्रेजर्टी के रूप में सुविकार नहीं करके उन्हें वापिस दे रहते हैं और कहते हैं कि भी मांगने से अच्छा हम्मर नापसंद करेंगी तो देखेगा लेसर नमबर वन इसका जो फर्स्ट टैस्ट है पैसर नमबर वन अब देखेगा मैं नई दिली से हिमालय के ओर चल पड़ा कौन कहता है लेकर कह रहे हैं कि मैं नई दिली से हिमालय के लिए निकल पड़ा चल पड़ा अब अब ट्रेण मैं ड्रेष्ट इंड ट्रेण से अब आपा कि ईड़ा खा ने मैं एक प्राजीन पुराना अंग्रेजी शेणा पहाड़ीमक है अग्रेजिशेना के शामी है जो लोकेटेड ओनाफ सिक्स थाउजन फुट्रेज अबोजिट आपन ट्वंटी मील स्ट्राइस पोप स्नोग के उपमाला था जो एक सो बीस मील तक फैले हुए बंप से ढखे हुए हिमाले के सामने छे हुजार फुट उचाई पर इस्थिफ है दा ट्रेन पास लोग ट्रेन भीर दीरे चल रही थी और गिट स्टोप अट ओल द वे स्टेशन और यह राश्ते के हर्ट स्टेशन पर रुपती थी आपने डप्ले का तरवाजा फोलता था और प्लेटों और प्लेटों पर घूंता था प्लेटों पर बहुत भीर थी एनके लोगों से बहुता हुआ था और बहां कुन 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 लों थी सिख, मुसलिफ, हिंदू, स्टोल्जर्स, मर्चेंट, प्रिस्ट, पोर्टर, बैगर्स, खाकर्स यह सब लोग महां मुझी थे अल्मोस्ट एड़िवन लगभग पर्टेख वेर्टी वाज बेरफू नंके पैरो था एंट्रेस्ट इन लूज वाइट गर्मेट और सकेट धीले बस्तर पहने हुने था आई उड़ास्ट एट लिस्ट प्रिस्ट मैं लगभग तीन लोग उसे बात्चीब करता था बिपोर आई तूट थाइंड वन वोस्पों इंग्लिज्ट तब मैं ऐसे वेकिस्ट मिलता था जो इंग्लिज्ट बोल सबी वी वूट टोग वाट प्यास्ट हमने संसार के काजिन अलाग उपर बात्चीब करते थे और परते उस मुख के बिल्दू पर बात्चीब करते थे इन दिस वे रास्ते में आई वास ट्राइब अपिल्ट ऑफ दा नेशन इस परका मैं आधिकारिक द्रस्टिकों तथा चैकिंग ऑपिनियंग अगेस्ट ऑफिशियल इस्टिटूट एंड रिपोर्स इस परकार मैं क्या अधिकारिक क्या नेशन तोट्स थे ऑफिशियल ऑपिनियंग थे एंड रिपोर्ट जो आँकी खबरे थी उनके विचारा के मार्दम से रास्ट के बढ़्दिन की भावना तो प्यारे बच्चों आज हमने एक पैसेज पड़ा है आप प्लीज घरकर उसको बार बार अच्छे से पढ़िए ताकि आपका एक्स्प्लिनेशन अच्छे से कर सकें अब पैसेज नमबर टू हम करते हैं आज भी लिए इतना ही धन्यावार्ट झाल